हाय बच्चों, welcome to maths guru. मेरे प्यारे बच्चों एलेवेंथ क्लास के तो बच्चे आप देखिए ध्यान से, अभी तो रिजल्ट भी नहीं आया और तब तक सिलेबस में देखिए इतनी सारी चेंजेज हो रहा है कि भाई नया सिलेबस क्या होगा, एग्ज़ाम कैसे होगा कैसे नहीं होगा। बच्चे बड़े डरे हुए थे कि भाई एलेवेंथ के maths भाई क्या होगा, बहुत मुश्किल होगा। बच्चे डर गए थे कि पता नहीं क्या होगा ऐसा। तो बिल्कुल डरने की कोई बात नहीं है। हमारे education मिनिस्टर जो cbse ने डिसाइड किया है, अब एलेवेंथ के एग्ज़ाम या कोई भी क्लास के एग्ज़ाम जो है दो टर्म में लिया जाएगा जी, टर्म वन एंड टर्म टू। तो जैसे कि बेटे बताया गया कि टर्म वन के जो एग्ज़ाम होगा, ठीक है बच्चा बिल्कुल मत घबराइए, आप बिल्कुल वीडियो के एंड तक बने रहिए, मैं सारी बातें आपको सही से बता रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप ज़रूर अपने दोस्तों से शेयर करना, लाइक्स एंड कमेंट ज़रूर करना बच्चे, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखिए ध्यान से कि बात करते हैं हम लोग बेटे कि टर्म वन की। टर्म वन में आपकी एग्ज़ाम जो होगा 90 मिनट्स का एमसीक्यू एग्ज़ाम होगा और 90 मिनट्स, सॉरी 90 मिनट्स टाइम है और 40 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा ये आपका। 10 नंबर जो होगा आपका ये इंटरनल असेसमेंट होगा बेटे। इंटरनल असेसमेंट में क्या होगा, जो पीरियोडिक टेस्ट होगा और जो भी स्कूल में वाइवा प्रैक्टिकल होगा उसके मार्क्स लगेंगे जी। तो अब तो बेटे बचने की कोई सवाल नहीं उठता। अब जो बच्चा पढ़ेगा वो एग्ज़ाम पास होगा, नहीं पढ़ेगा एग्ज़ाम पास नहीं होगा जी। जिन बच्चों को एंट्रेंस की तैयारी करना है उनको तो पूरे पहले अपने लग कर तैयारी करना होगा जी अपना, वो टर्म के हिसाब से चलेंगे तो शायद उनकी मुश्किल हो जाएगा। और जो बच्चे स्कूल ओरिएंटेड पढ़ाई कर रहे हैं, खासकर जो कॉमर्स के बच्चे हैं, आर्ट्स के बच्चे हैं, उनको maths अपने टर्म के हिसाब से करना चाहिए, उनकी तैयारी बहुत बढ़िया हो जाएगा जी। तो चैप्टर देखिए यहाँ से sets and relation, sets function ग्यारह नंबर सबसे ज़्यादा, algebra thirteen marks, coordinate geometry six marks, calculus four marks and statistics and probability six marks, ऐसे फोर्टी मार्क्स बनता है आपका ये दस नंबर इंटरनल असेसमेंट हो गया जी। तो अब बिल्कुल देखो आप ध्यान देखिए, सेट्स की बात करते हैं, ओहो ये तो चैप्टर देखो ध्यान से, इसमें कट चुका है power set, universal set, union intersection. आपको बेटे 1.4 तक ही करना है, 1.4 तक करना है। और लास्ट का एक्सरसाइज कट चुका है बेटे आपका, ये पावर सेट भी है, वेन डायग्राम है, बस आपको 1.4 तक करना है ये, बाकी नहीं करना है जी आपको। 1.5, 1.6 कट गया, बच्चे ने बड़े मेहनत किया था बच्चों ने, उनको कोई बात नहीं बच्चे, पढ़ाई कभी भी काम आता है लाइफ में। अब देखिए रिलेशन एंड फंक्शन, ये चैप्टर पूरा पूरा करना आपको जी, इसमें सारी फंक्शन की ग्राफ करना है, डोमेन रेंज करना है, और ये बड़े ही कंसेप्चुअल चैप्टर है, ये ध्यान देना। इसलिए क्वेश्चंस, बहुत सारे क्वेश्चंस अराइज होता है, इसलिए इसको बेटे बहुत ध्यान से पढ़ना होगा आपको। डोमेन के बारे में, रेंज के बारे में, आप इसको पूरा डीप स्टडी कीजिएगा।
अब सवाल उठता है कॉम्प्लेक्स नंबर और क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ये चैप्टर आपका अलजेब्रा का आता है जी। तो इसमें बेटे बहुत डिटेल नहीं पढ़ना आप लोग को, इसमें भी कुछ सिलेबस कट चुका आपका जी। शुरू के दो एक्सरसाइज करना है बस आपको, और एक लास्ट एक्सरसाइज क्वाड्रेटिक इक्वेशन है वो करना है जी आपको। इसमें बस आयोटा के कंसेप्ट करना है और क्वाड्रेटिक इक्वेशन करना है जी आपको। ये मुझे लगता है कि first exercise and third exercise करना है, बाकी बीच का नहीं करना है जी आपको। सीक्वेंस एंड सीरीज की बात करते हैं जी, ये भी अलजेब्रा के चैप्टर है, ये भी चैप्टर देखिए ध्यान से, ये पूरा पूरा चैप्टर करना है जी। जीपी ज्योमेट्रिक मीन, इसमें बेटे लास्ट एक्सरसाइज कट चुका है, ओहो 9.9.4 कट चुका है, देखो 9.4 आपके कोर्स में नहीं है जी, इसलिए ये थोड़ा आसान कर दिया गया। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की बात करते हैं तो इसमें स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन आ गया और बहुत आसान है जी, तो बहुत आसान है, इसमें कुछ कटा हुआ है बेटे, आप सिलेबस जब पढ़ोगे तो पता चलेगा। ये कैलकुलस की बात करते हैं, ओ सिर्फ लिमिट्स पढ़ना है जी, और डिफ्रेंशिएशन आपको सेकेंड टर्म में पढ़ना है, तो बहुत ही सोच समझ के बनाया गया है, आप पूरे साल इन्वॉल्व रहोगे। टर्म टू का पढ़ने के लिए टर्म वन भी आनी चाहिए, आपको रिवाइज करना पड़ेगा वहाँ पर भी। और स्टैटिक्स एंड प्रोबेबिलिटी के अंदर स्टैटिक्स करना है, प्रोबेबिलिटी बाद में करना है जी आपको। तो इस तरह बेटे आपके 40 मार्क्स का टर्म वन हो गया। अब बात करते हैं टर्म टू का। यहाँ भी देखिए ध्यान से, सेट्स एंड फंक्शन कंटिन्यूड, ओहो algebra continued, coordinate geometry continued, calculus continued, statics and probability continued, यानी बड़े सोच समझ कर ना ये रिलेटिव चैप्टर को ऐड किया गया है। देखिए यहाँ ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन, ओ ट्रिगो तो आपका सेकेंड टर्म आ गया जी, सारा कुछ करना आपको इसमें, सब कुछ करना है पूरे डिटेल में। तो ट्रिगो तो इलेवेंथ में ट्रिगो तो बहुत इंपॉर्टेंट था, ये शुरू में बच्चे करते हैं, कोई बात नहीं है, हम लास्ट में करेंगे जी इसको। और लीनियर इनइक्वालिटी, ओ ये लास्ट में है, permutation and combination, very good. आप देखिए ध्यान से बेटे, इसमें बाइनोमियल थ्योरम कट चुका है आपका, जो मैथ का एट चैप्टर होता है बाइनोमियल थ्योरम वो कट चुका है। और एक, एक चैप्टर आपका और है, ये प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन वो भी कट चुका है आपका ये, यानी कि फोर्थ चैप्टर, फोर्थ नहीं सॉरी फिफ्थ चैप्टर है शायद, फिफ्थ है पी एम आई, और ये एट्थ चैप्टर बाइनोमियल थ्योरम ये कट चुका है आपका ये। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में कोनिक सेक्शन है आपका, कोनिक सेक्शन ठीक है, थ्री डी ज्योमेट्री भी है, और कैलकुलस में डेरिवेटिव आ गया जी, ठीक है। तो कोई नहीं बेटे, और इधर प्रोबेबिलिटी करना आपका, यहाँ पर टर्म टू कैंसिल ख़त्म हो जाता है ये। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये आपको ऐसे सिलेबस को फॉलो करना है और आपको लग कर तैयारी करना है, बचने से कोई काम नहीं चलेगा, आपको लग कर अपनी पढ़ाई ध्यान रखिए और जितनी थ्योरेटिकल पार्ट आप कंसेप्ट क्लियर रखिए ताकि आपको एमसीक्यू में कोई प्रॉब्लम नहीं हो। तो मेरे प्यारे बच्चों, थैंक यू वेरी.